इस क्वेश्चन में क्या है बेटा, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, tan one by two into sine inverse two x upon one plus x square plus cos square into one minus y square upon one plus y square. ये कॉस का टर्म है और ये साइन का टर्म है, ठीक है। अब हमें इसको सोल्व करना है बेटा, तो यहाँ पर हम बहुत इजी तरीके से इसको सोल्व कर सकते हैं। पुट, यहाँ पे जब सॉल्यूशन करेंगे बेटा, यहाँ पे जहाँ x है तो x equal to हम tan theta put कर देते हैं, ठीक है, और y is equal to हम tan theta, x और y दोनों के जगह पे हम क्या पुट करते हैं, tan theta. तो यहाँ पे अगर यहाँ tan theta तो यहाँ tan phi put कर देता हूँ, अलग थोड़ा सा डिफरेंस होगा, ठीक है। तो यहाँ पे थीटा हो गया, यहाँ पर फाई हो गया, तो ठीक है। अब चलिए हम इसको पुट कर देते हैं। तो यहाँ पे क्या होगा बेटा, tan one upon two plus sine inverse, यहाँ पे क्या होगा, टू टेन एक्स के जगह पे टेन थीटा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे tan theta upon one plus x, जहाँ जहाँ है वहाँ टेन थीटा हमने पुट कर दिया, ठीक है बेटा। अब यहाँ पे क्या होगा, प्लस कॉस इनवर्स, जहाँ y है टेन फाइव पुट करेंगे तो one minus tan square phi upon one plus tan square phi, ठीक है। ये बात तो समझ में आ गई, ठीक है बेटा। अब हम फर्दर इसको देखेंगे कि अब क्या होगा। अब ध्यान से देखोगे बेटा तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, वन अपॉन टू है। अब ये किसका फार्मूला होता है, ये जो फार्मूला होता है टू टेन इनवर्स एक्स का होगा। ये किसका फार्मूला होगा, यहाँ पर हम फार्मूला यूज करेंगे। अब ध्यान से देखो तो साइन इनवर्स एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, ये हमारा क्या हो गया साइन इनवर्स, तो साइन इनवर्स एक्स और इंटू साइन टू थीटा, तो साइन टू थीटा मतलब हम इसको एज it लिख सकते हैं। ये फार्मूला है sine two, sine two theta का, और ये फार्मूला है कॉस टू थीटा का, मतलब फाई का, ठीक है। यहाँ पे फाई है तो फाई, थीटा है तो थीटा। हम इसको क्या लिख सकते हैं, sine inverse sine two theta, ठीक है बेटा। यहाँ पे क्या होगा, cos inverse cos two phi, ठीक है। अब ध्यान से देखते हैं बेटा, तो टेन वन अपॉन टू हो गया, ठीक है, ये तो एज it लिख ही सकते हैं, टेन वन अपॉन टू। यहाँ पर क्या होगा, साइन इनवर्स साइन खत्म हो गया, कैंसिल आउट हो गया, टू थीटा प्लस यहाँ पे क्या बचा टू फाइव। और अभी मैंने बताया था कि यहाँ पर जहाँ x equal to tan theta है तो यहाँ पर थीटा क्या होगा बेटा, थीटा इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, टेन इनवर्स एक्स लिख सकते हैं, और यहाँ पे फाइव इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, टेन इनवर्स वाई लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, टू को कॉमन ले लेते हैं। तो जब हम टू को कॉमन लेंगे बेटा तो क्या आएगा, tan one upon two into two theta plus phi होगा, ठीक है बेटा। यहाँ तक तो क्लियर है।
और ये टू और ये टू कैंसिल आउट हो गया, तो हमारा क्या बचा बेटा, टेन थीटा प्लस फाइव। और थीटा की वैल्यू अभी मैंने बताया, थीटा की वैल्यू क्या होगी, टेन इनवर्स एक्स। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं tan, tan inverse x, tan inverse x plus tan inverse y, और tan inverse x plus tan inverse y का क्या पुट करेंगे, फार्मूला। हम इसको एज इट लिख सकते हैं tan inverse x plus tan inverse y, ठीक है। अब हम क्या करेंगे बेटा, tan inverse x plus tan inverse y का डायरेक्ट फार्मूला पुट कर देते हैं। तो tan, tan इनवर्स, ये तो फार्मूला ही होता है, x plus y upon one minus x y, ठीक है। अब ध्यान से देखो बेटा, टेन और टेन ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएंगे, मतलब हमें क्या बचेगा, x plus y upon one minus x y, और यही हमारा क्या होगा, फाइनल आंसर होगा बेटा।
इससे आसान सॉल्यूशन और कहीं नहीं।